Ashes का दूसरा Test Australia ने अपने नाम किया, जहां एक तरफ लग रहा था कि बेन स्टोक्स की शानदार पारी की वजह से इंग्लैंड Test मैच जीत जाएगी, वहीं Australia ने पलटवार किया। Australia ने बहुत ही अच्छा कमबैक किया और उसके बाद से Test को तिरालीस रनों से अपने नाम किया और तिरालीस रनों से इंग्लैंड को शिकस्त दी। लेकिन यहाँ पे तारीफ करने हुई बेन स्टोक्स की 155 रनों की शानदार पारी की। लेकिन मैच का हाईलाइट ये नहीं था, मैच का हाईलाइट था jonny bairstow का Out होना। जी हाँ, jonny bairstow क्रीज पर थे, उसके बाद उन्होंने बॉल लीव कर दी और उसके क्रीज से बाहर निकल गए। जैसे वो क्रीज से बाहर निकले वैसे ही alex carey उनके पीछे खड़े थे, विकेट कीपिंग कर रहे थे। alex carey ने मौके पे चौका मार दिया, alex carey ने स्टंप Out कर दिया jonny bairstow को जैसे ही वो क्रीज से बाहर निकले। उसके बाद से फिर क्या हुआ, थोड़ा सा यहाँ पे कंट्रोवर्सी क्रिएट हो गई, थोड़ा सा बवाल हो गया। वहां पे दोनों ही टीमों के प्लेयर्स जो थे वो मैदान पे इकट्ठा हुए, अंपायर से कुछ बात कर रहे थे, थोड़ी सी कंट्रोवर्सी भी हुई वहां पे। उसके बाद से अंपायर्स ने किसी की नहीं सुनी और Out कर दिया, क्योंकि जो भी alex carey ने किया था वो नियमों के बिल्कुल अंदर आता था, वैसे उस तरह से बिल्कुल भी Out कर सकते थे। और उसी तरह alex carey ने jonny bairstow को पवेलियन भेजा और jonny bairstow जो थे बहुत कम स्कोर पे पवेलियन जाके बैठे। उसके बाद आपको बता दें कि जब Australia के प्लेयर्स ड्रेसिंग रूम में जा रहे थे तो ड्रेसिंग रूम में जाते वक्त जो इंग्लैंड के कुछ फैंस थे वो थोड़ा सा बहस करने लगे Australia के प्लेयर्स को, उन्हें थोड़ा स्लेज करने लगे। उसके बाद से फिर वहां पे मामला थोड़ा शांत किया गया। ये थी आज की पूरी कंट्रोवर्सी। बेन डकेट ने भी अपनी टीम को पूरा संभाले रखा और बेन स्टोक्स ने भी कप्तानी पारी खेली, 155 रनों की शानदार पारी खेली। लग नहीं रहा था उन्हें कहीं से भी देखकर कि वो कहीं से भी स्ट्रगल कर रहे हैं Australia के गेंदबाजी अटैक के सामने। बहुत ही अच्छी बेन स्टोक्स बल्लेबाजी कर रहे थे, लेकिन उसके बाद से फिर वो Out हो गए और जब वो Out हुए उसके बाद से स्टुअर्ट ब्रॉड ने थोड़ी सी कोशिश करी, लेकिन वो कोशिश जो थी उनकी वो नाकामयाब साबित हुई और वहां पे, अ, इंग्लैंड जो थी वो ऑल Out हो गई और उसके बाद से Australia ने तिरालीस रनों से ये Test जो था अपने नाम कर लिया। कैसा लगा आपको Ashes का दूसरा Test? कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें जरूर बताएं और साथ ही साथ Toofan Sports को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें।